आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम कोई भी आपको क्वेस्टन हो तो आप ना अपने क्वेस्टन का लिस्ट बनाईए इंशालला हम वीग में एक ऐसी वीडियो बनाएंगे जिसमें आम स्रीफ प्र स्रीफ आपके क्वेस्टन और आपके प्रॉब्लम को डिसक्स करेंगे ताके आपको की प्रॉब्लम ना ओक्याइस आपके प्रॉब्लम क्या अब इसको पढ़ाता हूं जब जादा मजा था पढ़ाने में और उमीद करूँगा कि आपको पढ़ने में भी उतना ही जादा मजा आएगा ओके गाईस क्या गाईस प्रॉब्लम अच्छा अब इस की पैसलिस दो तिन डिफरेंट यूज़ दोतें आप पेले मताँको है यूज क्यों किया जाता है और पर बटाऊ को यूज कैसा है क्यों कैसे why and how अच्छा अब इसका जो first use है वो किया जैसे मैंने कि नाम ले लिया है मैंने किया अली is a boy अली is a good boy अली is a great boy अली comes every day अली speaks English very well अली is a punctual boy अली is a hard working boy अब यहां पर मैं बार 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 अली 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 बार बार मैं अली के नाम को repeat कर रहा हूँ तो इससे बेदर क्या मैं एक बार से noun बोलूँगा अली बोलूँगा इसके बाद मैं क्या करूँगा हाँ replace करूँगा बतलब कि अब आपको पर नाम क्या हो गया एक ऐसा अलफाज जो use होता है noun के जगे पर उसको बोलते है अली is a good boy अब यहां पर जितने मैंने हली बोले है आप आप मैं क्या बोलूँगा he is he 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 तो इसका होग आपका first use अब दूसरी बात इसका आपका क्या है कि जब तक आपको noun का पता ना हो आप प्रोनाउन को use नहीं कर सकते है वो कैसे सुनिए गा अब समझे आप चा लड़के हैं ना मैंने बोला He is a good boy He is a good boy अब ही कोन है वो समझेगा मेरी बात हो रही है ही समझेगा मेरी बात हो रही है हाँ तो यहाँ पर में क्या हो लोगा That he is a good boy He is a good boy तब यहाँ पर आपका हम pronoun को इस्तिमाल करेंगे इस तरीके से यहाँ पर पर उसका में नाम लोगा फिर मैं यहाँ पर यूज करूँगा pronoun को guys Are you done? Very good अच्छा अब बताँगो मैं आपको किया आपके पास कितने किसम के pronoun होते हैं Fine तो अब मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ आपके क्या अली टीची सना अगे अब यहाँ पर अक्षर पुड़ आपको पता है कि यहाँ पर अली आपको क्या है Subject और टीची आपको क्या है War़ भे और सना यहाँ आपको अपको Object is Fine तो यहाँ पर अली आपको subject है सना आपको Object होगे Fine अच्छा है pronoun हम प्रोनाव क्यों समाल करेंगे हमने बताया था आपको कि when we want to use our in place of noun that is called a pronoun अब यहां पर आपको use क्या होगा this is a question let's see okay अब यह तमाम आपके subjective pronoun है और यह तमाम आपके objective pronoun होने गाज के it means that subject की ज़िए पर हम इन्हें समाल करेंगे और place of object हम use करेंगे इन तमाम को are you guys catching me very good के here अच्छा अब suppose that मुझे यूज़ करना है अली ठीचे सना fine मुझे यह यह यूज़ करना है pronoun और यह यूज़ करना है pronoun fine अब मैं क्या करूँगा अब मैं अली के लिए यहां से उटाओंगा यह यहां से अब suppose that मैं दूँगा आपको एक example क्या दूँगा एक example fine अब समझो यह आपकी पतेली यह सालन लिए और यह पतिली अपर क्या है चाहिए और आप्वी समझो कि यह चीनी का डब्बा और यह नमक का डब्बबा करें tow Keं क्यों क्या आपको क्या सूड़ी हाँ यह आपको तब्जेक्टिव नायन के लिए आपको क्या होगा अब्जेक्टिव परना गाश की अच्छा अगर आपको याद हो मैंने पढ़ा था आपको जेंडर्स याद है ना we have got four जेंडर्स yes masculine feminine neutral and common ठीक है फिर हमने लास्ट हम आपको पढ़ा है था क्या person first person second person and third person yes guys के तो जब कभी आप किसी नाउन को परनाउन में करें चेंज तो सबसे पहले आपको देखना है कि आपका ये person कौन सा है जिसे के मैं आप से कह रहा हूँ के अली टीचिस सना क्या अली टीचिस सना मैं स्पीकर हूँ आप कौनों का है लिसनर yes गाइस तो अली के बारे में और ये बात it means that अली आपको क्या हो गया third person के तो it means that क्या हम यहां से उठाएंगे no very good क्या हम यहां से उठाएंगे no very good यहां बिलकुल हम उठाएंगे यहां से क्योंके यह आपका first person है यह आपका second person है और यह आपका क्या है third person it means that हम ना यहां से उठाएंगे तो इस भेल हम उठाँ से क्या तो यह पर क्या औजाएगा ही यह तो अली को आपनेकाँ ही मैं हमें फाइंड तो यह पर संट इस क्या माः पर स्भी नहीं और फिमेल नि DD आ खराद ही अजहाएं लेकिन इस आली को यह पर सब्जेटिber नहीं है और शी आपका क्या है शी आपका subjective पुर्णा उने तो यह आपका she का objective पुर्णा क्या हुआ जी हाँ her guys तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा her तो यहाँ पर क्या बनेंगे he teaches her are you catching me guys very good fine अच्छा नाव आपका क्या आपका second example againация you know वे क्या है यह अपक्या है subject if अना Noon ने तो subjective अलीओ नोट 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 अब बता बीटा संद्था के लिए आम यहां से लेंगे यहां से बुलो लो लो yes of course यहां से क्योंकि हमनले चाहेब ऐसाभ्यक्षिए नाउट। यहां पर रम आइंगे कि I यह औगा नूव यह औगा नूव क्योंकि थर्ड परसनेर तो यहां पर हम क्या नहेंगे यह सर शी थे अपर क्या होगा यह सका शी हेट्स अब बताओ फुर अली हम कहेंज फिरेंगे ही नूब वाइब कोज ही आपका सब्जेक्टिव पुरुणावन और यहां में क्या चाहि आपजेक्टिव फुरुणावन तो क्या होगा शी टीचिज अ हीम यह जाइस क्या शी टीचिज अ हीम यह तो वान मुद गाइस क्या मोर एक्जेंपल के मैं दूगा आपको यहां पर क्या है सरसजाद टीचिज इस स्टुड़ेंट अच्छा एसस वट इसस यहां पर एसस अपने क्या हो गया बडिया और यह व्यार एंपने बड़ क्या हो गया औपजिक तो यहां पर हाँ क्या युचे बेह कि लिए वलो बलो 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 बयो making sure he Olok अगर आपको याद हो मैंने क्या होला एक है मैं स्कुले ने तो ही एक से ज़्याद है प्लोरल है जहां जेंडर का पता ना हो तो भी यह हैर भी उसक्या दे तो दे तो आपका सब्जेक्ट यहां पर हमें क्या चाहिए तो यह दे का यहां पर आपको क्या होजाएगा देम यहास गाइस टो तो आपको ही के लिए रो गया आपको शी के लिए रो गया और आपको देखा देंड़ ममदा तो मैं आपको वन राइक प्लियर सुनिए गा students like success job fine students like success job अब यहां पर ही आपको किसे अलिए मरक्या है subject take it's a plural fine यह आपको हो गया वर्प और यह आपको क्या है अब्जेक्ट अगे ऐसे स्वाने यह से सज्जाद लाउर शिल पशेटी ओके गाइस कमान तो अब यहां हम बड़ा क्या यूश करेंगे आपर इसके लिए ही no because यह आपका प्लोरल है इस्टुडन से और इस इस इस्टुडन से तो हैर वी बड़ा यूश क्या दे ओके एंड दे लाइक अब बताओ यहां पर क्या हो हमारा यहां पर आपका सज्जाद कही ता अब यहां आपका क्या हो जाएगा हमारा हम क्यों भाईया हम बिकास यहां पर क्या है objective pronoun are you catching guys very good guys but it means that आपको he clear हो गया yes she clear हो गया yes और दे भी आपको क्या हो गया clear इसी तरह आपको he का he clear हो गया she का her clear हो गया और दे का them अब बताओंगा मैं आपको कि it का आपको use क्या fine now next example यहां पर आपके पास से सुनिएगा mobile is new what guys mobile is new अब यहां पर mobile आपको क्या है subject fine तो बताओ mobile के लिए हम क्या use करेंगे देखो मैं आपसे बात कर रहा हूं I am first person you are scared person and mobile आपको क्या है third person क्या male no female no yeah this is neutral मतलब ना male ना female तो यहां पर हम क्या होज करेंगे eight yes guys यहां पर में क्या बनूँगा that it is new okay guys very good and now I like my dog I like my dog के अब यह इसमें I असल में आपका एक सिन होता है कि I आपका noun भी है और I आपका pronoun भी है but guys I आपका noun भी है और I आपका pronoun भी है वो कैसे सुनिएगा अगर मैं आपसे बात करें तो मैं आपसे क्या बनूँगा I am your teacher yes I say God is your teacher guys guys मैं क्या बनूँगा I am your teacher guys तो इसी तरह I आपका noun भी है और I आपका pronoun भी है फाइन गाइस तो I का सेंब भी है आपका क्या होगा I I like my dog अब यहां पर my dog आपका क्या है एक noun है now let's change it into pronoun अब जैसे मैं आपको लास्टिम क्या का था कि अगर हमें उस एनिमल का जेंडर पता हो तो हम ही और शी इस्तिमाल कर सकते पता हो तो नहीं पता हो तो it तो यहां पर it means that अगर आपको पता है तो आप क्या बनेंगे I like him क्योंकि है आपका ही dog है if you don't know the gender तो आप क्या हो लेंगे I like it yes guys okay fine तो now guys के आपके पास क्या आपका दे भी clear हो गया अब मुझे आपको क्या समझाना है आई वी और यू एक बार पहर सो क्या गाई तो उमीद करता हूं यहां तक clear हो गया now let's see some more example with I, U and V let's go there yes my lovely people okay and जैसे मैंने आपको last example लेता उस सालन का और उस चाय का okay तो उमीद करता हूं कि आपको clear हो के कभी भी बूल से आपको सालन में चीनी मद डाल दीजिएगा और कभी भी चाय में बूल से नमक मद डाल दीजिएगा fine it means that subjective noun को subjective pronoun से change करेंगे और objective noun को objective pronoun से करेंगे change do not forget it okay अच्छा guys बाकी जो आपके example से guys कैसर जिते हैं आई टीच अली ओके अब आई यहाँ पर आपर subject है अली आपको subject है और अली आपर आपर subject है और अब जैसे मैंने आप से कहा था कि आई noun भी है और आई आपको pronoun भी इसलिए आई को change नहीं करेंगे तो यहाँ पर भाईया हम क् आपका नहीं है अली के लिए हम जिसके लिए ही ही टेचीज मी अब मी जैसे में आप से कहा था के मी आपका noun भी और आपका pronoun भी गाज व्याश के अच्छा अब दूसरी बत बता तुम्हें आपको के यू भी आई की तरह दोनों है नाउन भी है और pronoun भी है अब आम यू का pronoun अच्छा यू को अम एज़ा नाउन के लिए पर इसमाल नहीं कर सकते हैं कि यू आपका दोनों है जैसे मुझे क्या गयाना है कि यू आर माइ फ् यहां पर में की स्कूरूँगा यू टीच यू यू टीच यू यू टीच यू बैरे गुड़ गाज के एंड नाउ दा के समोर टूएक एक्जेंपल्स आर दियर ही एंड आई आर फ्रेंड अब यहां पर यह दोनों आपके सब्जेक्ट हैं यू एंड आई वह और मैं अब जब यहां पर चाहिए तो यहां पर आपका प्र तो guys this was guys okay your last example right and now it's time to say bye-bye but guys आपके पास guys क्या बो सारे क्या उटे थरीके कारे इस पर practice करने का जैसे के सुनिके गा right here शारकाउन is an actor he is an actor fine my mother is in kitchen she is in the kitchen I like my father I like him okay guys I like my students I like them my students like me they like me I like marker I like it marker is black it is black तो यह सब आपते क्या होगे now to change your pronoun guys के so now it's time to say love ways but yes आप अमारे चैनल को subscribe करना ना भूलिए और इस bell के icon को click करना ना भूलिए तक के आपको आने वाले तमाम interesting videos के बारे में update मिलती रहे आप इसको share करें comments करें और लोग को बता इसके बारे में so now it's time to say love ways and kind of power I know our star love is time